स्वागत है आप सबका अपने चैनल शेयर मार्केट रिपोर्ट में आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं राश्री पॉलीपैक लिमिटेट के बारे में और वीडियो में हम आपको कमपनी से रिलेटेट एक इंपोर्टेंट न्यूस भी बताने वाले हैं तो आप सब इस वीडियो को बिना स्किप के हुए शुरू से लेकर एंट तक पूरा देखें और हमें कमेंट करके बताएं कि इस कमपनी का स्टॉक आपके पास है या फिर नहीं है तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं इस कमपनी का मार्केट कैप 327 करोड का है अब बात कर लेते हैं कमपनी में शेयर होल्डिंग के बारे में प्रमोटर्स की शेयर होल्डिंग कमपनी में 45.18% की है जो की 3 कौाटर से लगातार कम हो रही है और रीटेल एंड अदर की शेयर होल्डिंग कमपनी में 54.78% की है जो की 2 quarter से लगतार बढ़ती होई दिख रही है अब बात कर लेते हैं company में fundamentals के बारे में इसका PE ratio 36.96 है और जो इस sector का PE ratio है वो 64.33 है PV ratio 2.12 है ROE 8.84% है ROCE 12.04% है company अपने निवेशकों को dividend भी देती है इसका dividend yield 0.57% है company का debt to equity 0.57 है जान लेते हैं company के अंदर profit और loss के बारे में बात करें इसकी year wise report के बारे में तो 2023 में company को 11 करोड का profit हुआ है जबकि 2024 में company ने 10 करोड का profit अर्ण किया है 2023 के comparison में 2024 में company को 1 करोड का profit कम हुआ है और अगर बात करें इसकी quarter wise report के बारे में तो June 2023 में company को 2.09 करोड का profit हुआ है जबकि 2024 में company ने 4.01 करोड का profit अर्ण किया है June 2023 के comparison में June 2024 में company को profit जदा हुआ है जान लेते हैं share market में company की performance के बारे में 2021 से अभी तब company ने अपने निवेशकों को 22% का return दिया है एक साल में company ने 70% का return दिया है छे महीने में company ने minus 1% का return दिया है एक महीने में company ने अपने निवेशकों को 1% का return दिया है और पास दिन में company ने अपने निवेशकों को 1% का return दिया है तो आज सबने राश्री polypack limited से संबंधित आंकरे देख लिए है company में हमें सिर्फ 2 तरह की share holding देखने को मिल रही है company का PE ratio low है company अपने निवेशकों को dividend भी दे रही है इसके अलावा company का gap to equity low देखने को मिल रहा है बात करें company में profit और loss के बारे में तो company ने quarter wise तो अच्छा profit earn किया है लेकिन year wise company का profit पिछले साल के comparison में down देखने को मिल रहा है और अगर बात करें company ने अपने निवेशकों को कितना return दिया है तो इसमें हमें काफी up down देखने को मिल रहा है अब बात कर लेते हैं company की important news के बारे में वो ये है कि company ने 1Y 2K ratio में share split करने का announcement किया है यानि जिसके पास इस company का one share है उसे two share मिल जाएंगे और इसकी rate उस हिसाब से adjust हो जाएगी इसका announcement company ने 6 अगस्त 2024 को किया था और जो इसकी record date है वो 18 September 2024 है तो आप सब किसी भी company में निवेश करने से पहले अपने financial advisor की सलहा ले ले और खुद भी अच्छे से research कर ले वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को like कर दे और अगर अभी तक आपने अपने इस youtube channel share market report को subscribe नहीं किया है तो इसे subscribe कर ले और bell icon को press कर दे बहुत जल्दी मिलते हैं हम आपसे एक और नए वीडियो में तब तक के लिए bye